नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप बालक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। इस हथेली का विश्लेषण करें सुंदर सा, उससे पहले एक बहुत जरूरी सूचना मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। यदि आप लोग दिल्ली या दिल्ली के आसपास रहते हैं और अपनी हथेली का विश्लेषण मिल करके कराना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, अपनी जिज्ञासा शांत करना चाहते हैं, आपके मन में किसी भी विषय को लेके कोई कंफ्यूजन है, कोई दुविधा है और उसका ज्योतिषीय उपाय आप करना चाहते हैं, तो आगामी 2 मार्च को मैं आप लोगों के पास जो है, आप लोगों के बीच में दिल्ली में रहूंगा। आप लोग मुझसे मिल सकते हैं और इसके लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर दे रहा हूं। अगर आप लोग मिलना चाहते हैं, आप लोग जो है परामर्श लेना चाहते हैं और हथेली को दिखाना चाहते हैं, तो अपना अपॉइंटमेंट फिक्स करने के लिए या तो व्हाट्सएप कीजिएगा या मुझे जो है कॉल कीजिएगा, मैं आपका जो है अपॉइंटमेंट फिक्स कर लूँगा। तो चलते हैं इस जो है हथेली में। अब देखिएगा, सबसे बड़ी जो इनकी यहाँ पे एक दुविधा है वो लेफ्ट हैंड को लेके है, लेकिन राइट हैंड में भी सेम सिचुएशन इनके हाथ में बन रहा है। आप देखेंगे सबसे पहले तो ये इनकी मस्तिष्क रेखा है और मस्तिष्क रेखा में इस प्रकार से जो है ये बन रहा है और ये उल्टे हाथ में ज़्यादा स्पष्ट है, ठीक है ना। और ये कह रहे हैं या ये क्या यव का साइन है या मछली का है? ये निश्चित तौर पे मछली का साइन है, लेकिन जो कर्म पत्रिका है इनकी, कर्म पत्रिका हथेली, एक होती है जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली जिसको कहते हैं, और हथेली है कर्म पत्रिका। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो एक लाइन आकर इसको काट रही है, भेदन कर रही है और मछली का प्रभाव यव के आकार में कहीं ना कहीं बदल रहा है। और किस पर्वत के नीचे इसका प्रभाव पड़ रहा है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे आप तो सूर्य पर्वत के नीचे इसका प्रभाव पड़ रहा है और राहु का इसमें प्रभाव है। डरने वाली बात नहीं है।
जब ये करियर में उतरना शुरू करेंगे तो इनको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। इनको जल्दबाजी से बचना है। जल्दबाजी में बहुत बड़ा डिसीजन नहीं लेना है। कभी भी उतावलेपन में बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना है और भावनाओं की वशीभूत होकर बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना है। नहीं तो यहाँ पे ये राहु का प्रभाव इनके जीवन में अग्रभाग में आ जाएगा और निर्णयों के कारण इनकी नौकरी या व्यवसाय में दिक्कत आएगी और वो दिक्कत थोड़ी सी लंबी चलेगी। और जब शादीशुदा हो जाएंगे और बच्चों की शादी वगैरह करने की सोचें भविष्य में, तो अपने बच्चों की शादी इनको बहुत देख दाख कर ही करनी चाहिए। सारी चीजें पता कर लें ये, उसके बाद ही विवाह करें, ये इनके लिए ठीक रहेगा। भले ही ये अभी बालक हैं और अभी इनकी हथेली में बहुत बड़े परिवर्तन आएंगे, ये एक्यूरेट नहीं है कि तब तक ये चीजें रहेंगी। मैं कुछ ऐसा उपाय, कुछ ऐसी क्रियाएं इनको दे रहा हूं जिनसे अगर कोई भी अशुभ फल इनके हाथ में होगा, निश्चित तौर पे वो शुभता की तरफ चला जाएगा, अशुभ फल खत्म हो जाएगा। क्योंकि देखिएगा, ईश्वर की कृपा के कारण कुछ भी हो सकता है। ऐसी कोई चीज नहीं है जो ईश्वर नहीं कर सकता है। आप छोटी सी चीज ले लो, एक हनुमान चालीसा को ले लो, उसमें क्या लिखा है? संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बीर बीरा। कौन सो संकट मोर गरीब को, जो तुम सो नहीं जाता है टारो। बेगी हरो हनुमान महाप्रभु, जो कछु संकट हो हमारो। कोई संकट जो है व्यक्ति का कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, वो आ भी नहीं सकता है अगर उस पे देव कृपा हो तो। ठीक है ना। वैसे अगर देखा जाए राहु का इस प्रकार प्रभाव हो और यहाँ मछली का चिन्ह भी हो तो वो यव के आकार में ही गिना जाता है और ऐसे लोगों को करीबियों से धोखा मिलता है। खानदान का हो, परिवार का हो, कोई खास मित्र हो, उनसे ऐसे लोगों को धोखा मिलता है जीवन में और लंबे समय तक उसकी पीड़ा या दिक्कतें होती हैं। बाकी कुछ नहीं है। लेकिन ये चीज भी नहीं होगी क्योंकि अभी बालक है और अभी से इनके निमित्त इनके मम्मी पापा या खुद ये कोई उपाय करना शुरू करें तो जीवन में ये चीज कभी भी घटित नहीं होगी, ये निश्चित है। ठीक है ना। न राहु का प्रभाव आएगा जीवन पर, कभी नहीं आएगा, क्योंकि और लाइनें इनकी बहुत मजबूत है। अगर और लाइनों को बात न करें, हम केवल मस्तिष्क रेखा ही देखें तो बहुत मजबूत है इनकी मस्तिष्क रेखा। तो बौद्धिक स्तर इनका जीवन में बहुत अच्छा रहेगा, क्रिएटिव रहेंगे, लंबी और हवाई यात्राओं का जीवन में बहुत अच्छा मौका इनको मिलेगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा जीवन में माहौल बना रहेगा। दूसरी बात है, हाँ एक चीज जरूर रहेगी, क्योंकि चंद्रमा का बहुत ज्यादा प्रभाव इनके मन पे पड़ रहा है, तो प्राय जो बहुत ज्यादा सोचने वाला व्यक्तित्व इनका बन जाएगा और ज्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहने वाला व्यक्तित्व रहेगा। इनका कहीं ना कहीं जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पाएगा, लेकिन श्रेष्ठ सफलता भी ये अर्जित करेंगे और इस कल्पना शक्ति के कारण ये कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि लोग इनको जानेंगे कि ये क्या चीज है, क्योंकि कल्पना शक्ति इनके जीवन में बहुत तगड़ी रहने वाली है। अभी की बात करें या एक दो और चीजें देखें तो देखिएगा धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी इनकी रहने वाली है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी धार्मिक और आध्यात्मिक भावनाएँ बढ़ेंगी। ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा। कैसी भी परिस्थिति हो ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। हाँ, बहुत ज्यादा मेहनत, बहुत ज्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीजों में इनको सफलता मिलेगी और कई बार जीवन में दौड़ा धूपी का काम भी इनको करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखेंगे तो छिद्र दिखाई दे रहा है और ये जीवन काल के 35वें वर्ष तक अपना प्रभाव जीवन पर रखता है, और विशेषकर धन के मामले में और चीजों के मामले में नहीं। 35वें वर्ष तक या तो बहुत ज्यादा खर्चीला स्वभाव रहेगा इनका, या तो धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या ऐसा रहेगा कि धन के महत्व को समझ ही नहीं पाएँगे। लेकिन इन तीन चीजों में से एक या दो चीजें इनके जीवन में रहेगी। लेकिन सूर्य के बहुत अच्छे गुण इनके जीवन में आ रहे हैं, यहाँ पे इसकी तरफ झुक रही है ये, तो यश पाने की इच्छा हमेशा बनी रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, एक ब्रांड बनकर उभरा जाए, ये हमेशा इनके साथ रहेगा। और ये इससे बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है, सफल जरूर होंगे, यश जरूर मिलेगा जीवन में, प्रसिद्धि जरूर मिलेगी और धन के मामले में भी बहुत अच्छे रहेंगे। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो इनके अंदर रिस्क लेने की ताकत बहुत ज्यादा है, चीजों में जोखिम उठाने की ताकत बहुत ज्यादा रहेगी और इस रिस्क लेने में, इस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी इनके अंदर है, जिसको हिम्मती स्वभाव कहा जाता है। ये इनके जीवन में है।
यहाँ पे देखेंगे तो धन कमाने की ललक भी ज़बरदस्त रहने वाली है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रहा है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। और देखिएगा जिस प्रकार से व्यक्तित्व को निखर के आना चाहिए, उभर के आना चाहिए, वो नहीं दिख रहा है। तो यहाँ तक नाखून अगर ये बढ़ा के चले तो ये सारी चीजें पूरी हो जाएँगी। यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा गैप दिखाई दे रहा है। बुढ़ापे में धन को लेके थोड़ा सा संघर्ष की स्थिति रह सकती है, तो इसके लिए भी मैं उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें तो लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। एक बहुत बड़ी चीज इनके हाथ में है। यहाँ पे देखेंगे तो एक दो ये रेखाएँ जो उभर रही हैं, ये स्पष्ट बता रहा है, पर ये बहुत लेट है, ठीक है ना। इनको जीवन में अचानक बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है, अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिल जाएगी। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये योग बढ़ोतरी को दिखा रहा है। एक समय ऐसा आएगा इनके जीवन काल में, अभी तो बहुत रेखाओं का बदलाव होना है, इसलिए मैं उम्र एकदम नहीं बता रहा हूं, ठीक है ना। लेकिन एक समय ऐसा आएगा इनके जीवन में ये निर्धन नहीं रहेंगे, ये गरीब नहीं रहेंगे। हाँ, जब ये तरक्की बहुत ज्यादा पा लेंगे ना, तो इनके अंदर बहुत ज्यादा ईगो प्रॉब्लम आएगी। इससे इनको थोड़ा संभल कर जीवन में चलना होगा। ये धार्मिक भी बहुत ज्यादा होंगे, धर्म कर्म के कार्यों में ये बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने वाले व्यक्ति रहेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीजों में ये अच्छा दिखा रहा है और धन के लिए ये अंगूठा बहुत अच्छा कहलाएगा। व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है और व्यवसाय में विशेष प्रकार की सफलता भी ये दिखाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन कोशिश करें कि जीवन में बयालीसवें वर्ष से पहले या चालीसवें वर्ष से पहले ये नौकरी की तरफ ध्यान दें, उसके बाद ही व्यवसाय में जाएँ और व्यवसाय में भी कभी भी पार्टनरशिप में कार्य न करें, इस बात का ये ध्यान रखें। दूसरी बात, इनका शुक्र भी यही कह रहा है, ये कुबड़ जो निकली है ये बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत बुद्धिमान वाला व्यक्तित्व इनका रहेगा। लेकिन तीन चीजों से इनको बच के चलना है, जल्दबाजी से, उतावलेपन से और भावनाओं में आके बड़े निर्णय लेने से। अगर इनसे नहीं बच पाए तो जीवन काल में संघर्ष को दिखा रहा है, धन हानि होगी।
व्यवसाय चालीस से पहले अगर करेंगे तो बड़ा सोच समझ कर इनको करना है, नहीं तो व्यवसाय में नुकसान होगा। और यदि व्यवसाय करते भी हैं अपने जीवन काल में, कभी भी साझेदारी में काम न करें, पार्टनरशिप में काम न करें। हाँ, एक बात बहुत अच्छा है, बहुत बड़ी सफलता तो मिलेगी, धन तो खूब कमाएँगे, लेकिन खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति थोड़ी सी लेट बन रही है यहाँ पे, लेकिन मनपसंद जो धन की स्थिति बहुत अंबार किस्म का है, वो बयालीसवें वर्ष से बेहतरीन दिखाई दे रहा है। आगे तो देखेंगे अभी रेखाएँ क्या कहती हैं। बुढ़ापा बहुत अच्छा है इसके हिसाब से, लेकिन खर्चीला स्वभाव इसके हिसाब से रहेगा। बुढ़ापा ऐसा है कि छप्पन वर्ष की आयु के बाद बेहतरीन समय है इनका। दोबारा से दो बार भाग्योदय है, एक छप्पन के बाद और एक पहले, ठीक है। एक चीज और है इनके जीवन में, हाँ वर्तमान की अगर बात करें तो इनका अगर चंद्रमा देखें यहाँ पे, तो चंद्रमा यहाँ पे थोड़ा खराब सा दिखाई दे रहा है, जिससे एकाग्रता की कमी स्पष्ट दिख रही है, मन की चंचलता स्पष्ट दिख रही है, और थोड़ा मानसिक परेशानी भी, चंचलता भी रह सकती है, भावुकता भी रह सकती है, ठीक है ना, इमोशनली भी थोड़ा परेशान रह सकता है। मन कभी-कभी जैसे पढ़ाई कर रहे हैं तो मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, बल्कि मोबाइल में जो है कोई कार्टून आ रहा है, कोई वो आ रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा मन जाएगा। और पेट की दिक्कतें कहीं ना कहीं इनको रह सकती है, तो चंद्रमा का उपाय जरूर करें। और माँ के साथ थोड़ा मतभेदता रह सकती है, नींद आने में भी आगे जाके ज़्यादा खराब होता है तो दिक्कतें रह सकती हैं, स्वास्थ्य पर भी ये प्रभाव डाल सकता है, तो थोड़ा इसको समय रहते ठीक करना बहुत ज़रूरी है। बृहस्पति मूल है, शनि की तरफ देख रहा है, ये अच्छा नहीं माना जाता है। अभी ठीक है ये, ठीक है, इसको और मजबूत आपको करना होगा। इसको मजबूत करने के लिए इनको कोई पाठ पूजा की जरूरत नहीं है। इनको थोड़ा ढंग से समझा के एक चीज समझा लीजिएगा, जब ये नहाएँ या हाथ मुंह धो के तैयार हो जाए तो सुबह के समय सबसे पहले अपने पिताजी और अपनी माताजी के चरण जरूर छुएँ, और माताजी और पिताजी इनको ऐसे आशीर्वाद दे, जो जहाँ पे देखे होंगे आपने ब्राह्मण लोगों का चुटिया होती है ना, तो वहां पे इनका हाथ रखे, आशीर्वाद देते।
दीर्घायु भव, ठीक है, विद्यावान भव, बहुत तरक्की करे, मन में भाव बोले या मन के बाहर बोले, लेकिन दोनों इनको इस प्रकार से आशीर्वाद दे, ठीक है ना। और हफ्ते में हो या महीने में हो, हफ्ते में हो तो ज़्यादा अच्छा, महीने में हो तो फिर भी चलेगा। भगवान विष्णु का कोई मंदिर हो या कोई भी मंदिर हो, वहाँ पे कृष्ण की मूर्ति हो, रामचंद्र जी की मूर्ति हो, इनको वहाँ ले जाए, ठीक है ना, और उनके दर्शन करवा ले। कोई मंत्र पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, कोई उपाय करने की आवश्यकता नहीं। इससे इनका बृहस्पति बेहतरीन हो जाएगा। और जब बृहस्पति बेहतरीन हो जाएगा तो बृहस्पति इष्ट कृपा होती है। और ग्रह कितने भी कमजोर हो, कैसे भी राहु केतु की भयंकर स्थिति हो, गुरु चांडाल योग हो, कितना भी बड़ा योग जीवन में गलत परिणाम दे रहा हो, अगर आपका बृहस्पति अच्छा हो गया तो आपको न तो पूजा पाठ करने की आवश्यकता होगी, न तंत्र मंत्र करने की आवश्यकता होगी, न किसी जो है अंगूठी वगैरह पहनने की आवश्यकता होगी। आपके हर काम में शुभता आएगी, आप जीवन में बहुत प्रतिष्ठित होंगे, आपका चिरंजीवी जीवन रहेगा और बहुत सुंदर जीवन रहेगा। और इतना मान प्रतिष्ठा और इतना अच्छा धन, वैभव, माता पिता का सुख, बच्चों का सुख, दाम्पत्य जीवन का सुख और वैभव और प्रतिष्ठा का सुख केवल और केवल बृहस्पति इनको दे देगा। और करना क्या है, सुबह उठना है, स्नान करेंगे तो ठीक है, नहीं तो हाथ मुंह धो के जैसे ये रेडी होते हैं, और अपने पिताजी और माताजी का पैर जरूर छूने, पूरा मस्तक लगा ले तो बहुत अच्छा है। और माँ बाप भी, जहाँ पे मैंने बोला है, ठीक है ना, उस तेज में इनका जो है आशीर्वाद दे दे और मन से बहुत शुभता के साथ पवित्र मन से इनको आशीर्वाद दे, तो इनको कुछ करने की जरूरत नहीं है। और जरूर कराइएगा अगर इस लड़के के बहुत अच्छे भाग्य है। अगर मैं देखूं तो बहुत सुंदर जो है हर चीज की आकृति है, बहुत सुंदर चीजें हैं, तो जरूर करवाएगी, इनको बहुत बड़ा लाभ होगा, ठीक है ना। अगर ये अपने अंदर से मंत्र बोल सकते हैं तो गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा और गुरुर साक्षात परब्रह्मम तस्मै श्री गुरुवे नमः। ठीक, ये चीज जरूर करेंगे, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। जीवन की रेखा, अब ध्यान से देखिए, हृदय रेखा यहाँ से दो भागों में बट रही है और यहाँ पे जो है ये जा रही है, इन दोनों के बीच में। थोड़ा भावुक किस्म के ऐसे व्यक्ति होते हैं, माता पिता के आगे बहुत ज़्यादा सेवा करने की चाह रखते हैं और अपने मन से सेवा करते हैं। ये अपने जो पेरेंट्स के लिए अभी तो जैसे भी हो, क्योंकि अभी चंद्रमा है, राहु का यहाँ से प्रभाव है, तो अभी नहीं कह सकता हूँ, लेकिन बाद में ये बहुत अच्छी सेवा करेंगे मन से।
हाँ, थोड़ा भावुकता जरूर रहेंगी, दयालुता इनके अंदर ज़्यादा रहेगा, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे कहीं ना कहीं जो है दोनों ग्रहों का प्रभाव पड़ेगा और जीवन काल में इनकी महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। इनकी सोच बहुत आगे बढ़ने की होगी, इनकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और उसके लिए इनके प्रकारेण जो भी हो सकता है ये करेंगे, ये भी दिखाई दे रहा है इनकी हथेली में। मस्तिष्क रेखा अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं डबल भी दिखाई दे रही है। इसके बारे में ये अभी आगे चलती है तो उस हिसाब से बात करूंगा, अगर यहीं पे रहती है अभी ढाई से तीन साल में पता चल जाएगा इसका। एक रेखा यहाँ से आ रही है, इसका भी पता चल जाएगा। हाँ, जीवन की रेखा बहुत अच्छी है, आगे दो भागों में विभक्त हो रही है, इसका मतलब स्पष्ट है। इनकी जीवन की जो बहुत बड़ी कामयाबी है, जो बहुत बड़ी तरक्की है, अपने जन्म स्थान से दूर होगी। जन्म स्थान में रहकर एक सामान्य व्यक्ति बनकर ये रह जाएंगे। बहुत बड़ी सफलता और विशेष सफलता इनको चाहे किसी भी रूप में हो, जन्म स्थान से दूर होगी। और अपने जीवन काल में ये इतना धन और इतना वैभव और संपदा को जोड़ेंगे और लंबी उम्र की भी ये प्राप्ति करेंगे, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे और ये शौक इनका बेहतरीन तरीके से पूरा होगा, ये निश्चित दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मंगल इनका बहुत अच्छा है, जो रेखा है बहुत भाग्यशाली है। इनका कोई कार्य नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी और इनका काम चल जाएगा। लोगों का सहयोग भी बहुत अच्छा मिलेगा और भगवान की भी इनके ऊपर बहुत अच्छी कृपा बनी रहेगी। बहुत सुंदर ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कार्य के प्रति आगे चलकर जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं और यही चीज इनको तरक्की देगी। शुक्र का अगर पर्वत हम देखते हैं बहुत अच्छा है, घूमने फिरने के शौकीन रहेंगे, आगे चलकर व्यक्तित्व तो बहुत मजबूत होगा। इनका निम्न मंगल बहुत खराब है। दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें मंगल का उपाय दूंगा, जरूर करें, नहीं तो ये नेत्र रोग देगा इनको, चश्मा वगैरह चढ़ जाएगा, या शरीर की जो ताकत है उसमें कभी-कभी कमी महसूस होगी, या शरीर की जो जोड़ है उनमें दर्द वगैरह की शिकायत रहेगी, और ज़्यादा खराब हो गए तो पेट की समस्याएं बढ़ेंगी। तो इसमें मैं उपाय दे रहा हूं, जरूर करें। हाँ, ऊपरी मंगल अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, किसी से भी ये मिलेंगे तो वो कंफर्टेबल फील करेगा। हमने बृहस्पति की बात कर ली है, शनि भी इनका बहुत अच्छा है, सूर्य भी इनका बेहतरीन है।
इनका बुद्ध भी बहुत अच्छा है, जहाँ त्वचा बहुत अच्छी रहेगी, वहीं वाणी भी बहुत सुंदर रहेगी और आगे चलकर जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसके दम पे ज़बरदस्त सफलता हासिल करेंगे। चंद्रमा भी बहुत अच्छा है, थोड़ा जो मैंने बताया वही है अनबैलेंस। और यहाँ पे देखेंगे तो अभी ये थोड़ा सा जो है एकाग्रता भंग करता है, चिंताएं देता है, तो मैं उपाय दे रहा हूँ। क्या उपाय दे रहा हूँ जरा ध्यान से देखिएगा। मैं इनके लिए जो है एक उपाय तो मैंने बता दिया है, अगर ये कर सकते हैं तो दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं दे रहा हूँ, जरूर करवाइएगा। नहीं तो चंद्रमा का एक उपाय दूंगा, अगर वो नहीं कर सकते हैं कुछ भी तो चंद्रमा का उपाय जरूर करवाइएगा, इनको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।